बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ दिल्ली के मशहूर Restaurant Style Chicken Changezi ki recipe share करेंगे। तो दिल्ली की ये Restaurant Style बहुत ही फेमस और बहुत ही डिलीशियस recipe है chicken की, जिसे इस वीडियो को फॉलो करके आप बहुत ही आसानी से घर में बना सकते हैं एकदम परफेक्ट तरीके से। तो बिल्कुल Restaurant वाला, बिल्कुल आसान और परफेक्ट तरीका आपके साथ हम शेयर करेंगे कि आप जब इसे बनाएंगे तो आप भी कहेंगे हाँ ये बिल्कुल परफेक्ट बना है, बिल्कुल Restaurant Style बना है, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस है। और इसके बाद आप बाज़ार से लाने के बजाय हर बार आप इसे घर में ही बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि जब कोई recipe घर में बनती है तो वो किफ़ायत भी होती है, साफ़ सुथरी भी होती है, आप अपने हिसाब से हेल्दी ऑयल में उसे बना भी सकते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। recipe पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, फैमिली और फ्रेंड में आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें ताकि आने वाली रेसिपीज़ की अपडेट आपको टाइम पर मिलती रहे। तो इसे बनाने के लिए कुछ चीज़ों को हम बॉयल करेंगे। इसके लिए हमने एक सॉस पैन लिया है। इसमें सबसे पहले चार से पाँच टमाटरों को हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये टमाटर बिल्कुल अच्छे रेड कलर के होने चाहिए, ये ऐड कर देंगे। और छः से सात हरी मिर्च ऐड करेंगे। ये फीकी वाली हरी मिर्च होनी चाहिए क्योंकि इसमें रेड चिली पाउडर भी अच्छे से जाता है। तो ये मिर्च सिर्फ फ्लेवर के लिए हमने लेना है। दस से ग्यारह लहसुन के जवे हैं और दो इंच का अदरक का टुकड़ा जिसे हमने पतले टुकड़ों में काट लिया है और दो मीडियम साइज़ की प्याज है जिसे हमने इस तरह से छल्लों में काटा है। और कुछ साबुत मसाले भी ऐड करेंगे जिसमें दालचीनी का एक छोटा पीस है, जायफल एक हरी इलायची के बराबर, चार लौंग है, चार हरी इलायची है, दस दाने, दस से पंद्रह काली मिर्च के दाने हैं, एक फूल जावित्री का है, वन टीस्पून ज़ीरा है, छोटा सा बादाम का फूल है। ये सारे मसाले इसमें जाएंगे। और साथ ही एक तेज़पत्ता और पच्चीस से तीस काजू ऐड करेंगे और दो से तीन टेबल स्पून हमने मगज़ के ऐड करने हैं। इसमें से आप कोई सा भी मगज़ ले सकते हैं, खरबूजे के बीज, तरबूज के बीज या कोई सा भी एक बीज आप ले सकते हैं। यहाँ पे हमने खरबूजे का बीज लिया है। क्वार्टर टी स्पून हमने नमक ऐड कर दिया। पानी हमने इसमें ऐड कर दिया तकरीबन आधा कप। अच्छी तरह से मिला देंगे। टमाटर भी पानी छोड़ेगा। थोड़े पानी के साथ इसको एक अच्छा सा बॉयल आने के बाद हीट को लो करके करीब दस से पंद्रह मिनट हम पका लेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ। और दूसरी तरफ यहाँ पे हमने chicken लिया है वन के जी, इसका हमने टिक्का तैयार करना है। तो इसे अच्छी तरह से वॉश करने के बाद हमने कुछ देर रख दिया था एक स्टेनर में ताकि इसमें जो भी एक्सेस वाटर होता है वो पूरी तरह से निकल जाए। अब सबसे पहले इसमें हमने एक नींबू का जूस ऐड कर देना है और ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक, वन टेबल स्पून चाट मसाला पाउडर, क्वार्टर टी स्पून काली मिर्च पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon garam masala powder, quarter teaspoon food colour और वन टेबल स्पून कसूरी मेथी जिसे हमने हल्का सा सेक के कुछ सेकंड के लिए हाथों से क्रश कर लिया है, बारीक कर लिया है। और वन टेबल स्पून हमने टिक्का मसाला ऐड कर दिया और टू टेबल स्पून हमने सरसों का तेल ऐड कर दिया, मस्टर्ड ऐड कच्चा, और दो से तीन टेबल स्पून गाढ़ी दही ऐड कर दिया, वन टेबल स्पून हमने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया। इन सारी चीज़ों को हाथों से अच्छी तरह से chicken पर लगा देंगे। तो टिक्का मसाला आपके पास नहीं है तो इसकी जगह पे आप कोई दूसरा मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे chicken मसाला या फिर मीट मसाला। घर में आपके कोई भी मसाला है आप उसे ले सकते हैं। इन सारे मसालों में सिमिलर ही मसाले तकरीबन होते हैं और इससे एक अच्छा सा अलग जायका फ्लेवर आ जाता है रेडीमेड मसालों को यूज़ करने से। और chicken की जो बड़ी पीसेस हैं उसमें इस तरह से कट लगा लेने हैं गहरे, ताकि अंदर तक मसाले जाएँ और अच्छी तरह से पक जाए। और आप चाहें तो इसे बोनलेस के साथ भी बना सकते हैं। हमने विद बोन के साथ बनाया है, बड़ी बड़ी पीसेस को कटाया था क्योंकि बाज़ार में भी ये बड़े बड़े पीसेस के साथ ही बनाया जाता है। तो मसाले अच्छी तरह से chicken पर लगा देने के बाद इसे हम मैरिनेट करने के लिए रख देंगे तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। ढक देते हैं इसे और एक साइड रख देते हैं। तो यहाँ पे एक बॉयल आने के बाद लो हीट पे 12 से 15 मिनट इन चीज़ों को हमने पका लिया है। ये अच्छी तरह से नरम और सॉफ्ट हो गई हैं सारी चीज़ें। अब इन्हें हम ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद ग्राइंडर जार में इस तरह से ऐड करेंगे और अच्छा सा स्मूथ फाइन पेस्ट बना लेंगे। ध्यान रहे इन्हें ठंडा करने के बाद ही पीसेगा, गरम गरम नहीं पीसेगा। और अब यहाँ पे हमने कढ़ाई ली है और 100 एम एल के करीब इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। हीट को यहाँ पे लो रखेंगे और ठंडे ऑयल में ही हम इसमें 1 tablespoon Kashmiri red chilli powder add करेंगे और 1 टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर ऐड करेंगे और कुछ सेकंड के लिए हम इन्हें, इन्हें ठंडे ऑयल में ही हल्के हल्के हीट पर रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे हीट आपकी तेज़ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, वरना मसाले जो हैं जल जाएंगे, काले पड़ जाएंगे। ये प्रोसेस करने से आपका जो रोगन है अच्छा सा सेपरेट होता है, क्योंकि chicken changezi की ग्रेवी काफ़ी थिक होती है और थिक ग्रेवी का रोगन डूब जाता है। और ऑयल कम भी हो और अच्छे से ऊपर सेपरेट हो, इसके लिए ये प्रोसेस आप कर लीजिएगा। और इसके बाद जो हमने टमाटर, प्याज और काजू वगैरह का जो पेस्ट तैयार करके रखा था वो ऐड कर दिया। और अब रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे तकरीबन हाफ टी स्पून। यहाँ पे आपने जायके के मुताबिक ऐड कीजिएगा। और ये ध्यान में रखते हुए थोड़ा मिर्च टिक्के में भी है, वो भी इस ग्रेवी में भी घुल के आएगी। और हरी मिर्च भी हमने ऐड किया था ग्रेवी में जो हमने पीसा है पेस्ट। और जो कश्मीरी रेड चिली पाउडर होता है वो तो सिर्फ कलर के लिए होती है, नेचुरल कलर देती है, उसमें तीखापन नहीं होता है। और एक कप के करीब पानी ऐड करेंगे जार में और सारे मसाले जो उसमें लगे हुए हैं ले लेंगे ग्रेवी में ही। अच्छी तरह से मिला के कवर कर देंगे। ग्रेवी का एक बॉयल आने का वेट करेंगे। जब ग्रेवी अच्छी तरह से पकने लगी है तो हीट को यहाँ पे लो कर देंगे और आधा कप दही अच्छे से बीट के भी ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिला के लो हीट पे करीब 12 से 15 मिनट पकाएंगे। इस ग्रेवी को अच्छी तरह से पकाना है, इसे भूनना नहीं है, इसे खूब अच्छा सा पकाना जब तक कि अच्छे से ये रोगन ऊपर सेपरेट छोड़ने ना लगे। को एकदम लो कर देंगे और कवर करके पका लेते हैं। और अब टिक्का तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक पैन में हमने 4 से 5 tablespoon cooking oil add करना है और इसे अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें chicken के पीसेस जितनी इसमें आसानी से आ जाए अरेंज कर लेना है। हीट को कम नहीं करना है वरना chicken पानी छोड़ देगा। हाई टू मीडियम हीट पे अच्छे से मार्क आ जाने तक एक साइड पका लेंगे और अच्छी तरह से एक साइड से मार्क आ जाए तो इसके साइडों को चेंज कर देना है। तो इस chicken पीसेस को सिर्फ दोनों साइड से ग्रिल कर लेना है, ज़्यादा सॉफ्ट होने का वेट नहीं करना है, ना कवर करना है, क्योंकि जब ये chicken पीसेस ग्रेवी में जाएंगी तो ऑलरेडी ये सॉफ्ट हो जाएंगी। तो झटपट से बस हमने इन्हें दोनों साइड से ग्रिल कर लेना है अच्छे से ग्रिल मार्क आ जाने तक। तो ग्रेवी को हमने 12 से 15 मिनट अच्छे से पका लिया है। लो हीट पे आप देख सकते हैं ऊपर रोगन अच्छा सेपरेट आ चुका है। ये पहचान है कि ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। और अब हमने तैयार टिक्कों को इसमें ऐड कर देना है जिसे हमने ग्रिल कर लिया है झटपट से। सभी टिक्कों को ऐड कर लेना है। दो अलग अलग पैन में हमने तैयार कर लिया था और अच्छी तरह से सब मिला देंगे। ग्रेवी यहाँ पे काफ़ी थिक हो चुकी है पक पक के। तो अब इसमें हमने हाफ कप दूध ऐड करना है क्योंकि अभी chicken के टिक्कों के साथ भी ग्रेवी को पकाना है।
आप पानी भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे टिक्कों में जो हमने फूड कलर ऐड किया था वो भी इस ग्रेवी में छूटेगा। आपको एक्स्ट्रा कलर चाहिए तो थोड़ा सा फूड कलर भी आप इस ग्रेवी में ऐड कर सकते हैं। अब ऐड करेंगे इसमें ऊपर से कसूरी मेथी, जिसे हमने हल्का सा सेक के क्रश कर लिया है, वन टीस्पून। और वन टीस्पून ऐड करेंगे टिक्का मसाला। इसके जगह पे आप चिकन मसाला या मीट मसाला या किचन किंग मसाला कुछ भी ऐड कर सकते हैं, सबका फ्लेवर अच्छा आएगा। और हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड कर देंगे। इस पॉइंट पे आप नमक और मिर्च आप टेस्ट कर लीजिए। टेस्ट करके इसे जैसा आपको जायका है पसंद है उस हिसाब से आप सेट कर लीजिए। अच्छी तरह से अब हमने इसे मिला देना है। तो अच्छा सा बॉयल जब ग्रेवी में आ जाए तो हीट को लो कर देना है और करीब 12 से 15 मिनट लो हीट पे पका लेना है। इतनी देर में चिकन भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा और अच्छे से ग्रेवी भी ऊपर रोगन छोड़ देगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से ग्रेवी पे रोगन ऊपर सेपरेट होने लगा है। अब इसमें हाफ कप हमने फ्रेश क्रीम ऐड कर देना है और बहुत ही फाइन बारीक कटी हुई हरी धनिया और स्लिट की हुई चार पांच हरी मिर्चें हैं। थोड़ी सी हरी मिर्च हम गार्निश के लिए बचा लेते हैं और हरी धनिया बाकी इसमें हमने ऐड कर देना है। मिला देना है अच्छी तरह से और दोबारा से इसे कवर कर देना है पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट में ये दोबारा से अच्छे से रोगन ऊपर आ जाएगा। इसके बाद हम इसे स्मोक देंगे। और इस पॉइंट पे आप ग्रेवी अपने पसंद के हिसाब से रख सकते हैं। इस तरह से लिक्विडी रखना है तो रख सकते हैं, अगर भुना पसंद करते हैं तो और इसे पका लीजिएगा और भून लीजिएगा। और अब क्रीम डालने के बाद इसका परफेक्ट टेक्सचर आप देख सकते हैं, कितना लाजवाब, कितना परफेक्ट निकल के आया। अब इसे बस फटाफट स्मोक दे देते हैं, कटोरी रखते हैं और जलता हुआ कोयला इसमें रखेंगे। थोड़ा सा टू ड्रॉप इसमें देसी घी ऐड करेंगे और कवर कर देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। पाँच से सात मिनट बाद कटोरी को रिमूव करना है और बस हमारा बहुत ही लाजवाब सा chicken changezi Restaurant Style बन के तैयार है। ऊपर से थोड़ी हरी धनिया हमने और ऐड किया, बस तैयार है हमारी बिल्कुल परफेक्ट सेम recipe, सेम जायका, सेम खुशबू। आप ज़रूर बनाएं, इंशाल्लाह आपके घर में सब कहेंगे कि आपने इसे रेस्टोरेंट से मंगाया है, आपने इसे घर में नहीं बनाया है। ज़रूर बनाएं और अपनी पसंद की रोटी, चपाती, नान, चावल के साथ इसे गर्मा गर्म एंजॉय करें और फीडबैक ज़रूर दें। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दें। फैमिली और फ्रेंड में आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें ताकि आने वाली रेसिपीज़ की अपडेट आपको टाइम पे मिलती रहे। तो अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।